कि बुरवी को बुरवी पेपर में ऐसे अन्दा खयात पाजाता है फिर वो छेश्टे दिने उसके प्रोल है उसको तोट मारके खुद निकलाता है तो आपको ये फिकर नहीं होने चाहिए कि हम कालुपात एक दुन्यरिया से कैसे अजादी आसे कर सकते हैं आप इसको समझ भी ने चकते हैं, जर्दी को लाख तकलीर करो अंडे को कि तेरी जर्दी को तुभी दाहर खुद बखुर आ सकती है तो गहिए अरे मेरे अंदा तुझ जान ने, वैत तो इस खोल में हूँ नहीं कब ऐसा मुकाम आप आ सकती हैं अंदे की जर्दी कहेगि मैं कैसे हम तो खाब में इसको समझनें सेकिंगे लेकिन उसको चाहिएगी कुछ, कुछ न सोचे न कुछ संजे, न सोचे नहीं की जरूर से नहीं समझएंगी दरूर से ,। बेस थोचे बेस संजे मुरथिर के औरोंप के अंदर बैठ जाएगी कि कहीं होंगे वो तहीं हो तो धेंची जो एक आँ तो जिन्दा नहीं रहा हमारा जो एक हाँ गेरी बागनी रहा हाँ अधा अधा करेंगे कि सारी जिन्दगी का पाप धुल जाएगा एक हाँ से जन्नती बनेगा खुदाने नदामत के आशूं को वो मुखाम दिया तफ्सीर कि मुझे सुभान ल्ला प्रहने वालों से जड़ा अपने गुनेगार बंदों के आशू और उनका इस्तिखफार करना और माजिकी गुनाहों पर रोना व मुझे ज़्याद आजीज है अपने सुभान ल्ला और अपनी पाकी बयान करने से आप अब से इस्यां लाजा कीजि या मिन्जदिलिलमसब्वहीन ये इना अजलना में सुर्य तंसीर रूहलमानी में सुर्य गद्र स्कारा नंबर 30 की तफ्सीर में ये हदीथ कुछ सी बियान किये कि लानीमुलमुजनिबीन गुनेगारों का रोना और इस्तिखवार करना मुझे आहब है महभूग है सुभान अल्ला बहने वालों से मिन्जदिलिलिल्ग सब्दही अबाब बताई एस्तिख सुभान अल्ला कह रहा है एस्तिख अल्ला निया हम दुनेगार हैं को माफ कर दो अल्ला उस पर फिला हो रहे हैं अपनी रहमत को उस पर कुर्बान कर रहे हैं अपनी रहमत की वारिश फर्मा रहे हैं उस पर और उसके हर आशुओं को प्यार दिले रहे हैं हर आशुओं का